हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर के। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर खट्टर के द्वारा दिया गया है बड़ा बयान। तो इस तारीख से हो जाएगा बड़ा फैसला और पंचायत चुनाव इस महीने से हो सकते हैं। बड़ी खबर आ रही है, जानेंगे खबर को विस्तार से। अगर आप रोज़ हरियाणा की ताज़ा खबरें सबसे पहले पाना चाहते हैं या पंचायत चुनाव से जुड़ी खबरें सबसे पहले पाना चाहते हैं तो भी आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, वीडियो पर प्यारा सा लाइक कर दें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो सीएम खट्टर ने वहीं दिया है बड़ा बयान पंचायत चुनाव को लेकर के, बताया इस तारीख को हो जाएगा फैसला। बड़ी खबर आ रही है। तो बता दें कि यहाँ पर हरियाणा के मुख्यमंत्री हिसार दौरे पर थे और बताया है कि यहाँ पर जो यहाँ पर कहा है कि प्रदेश में पंचायतों को और नगर निकाय चुनावों को जल्द ही कराए जाएंगे। यहाँ पर मीडिया वाले पूछ रहे थे, यहाँ पर बातचीत की थी, इसमें बताया है कि पंचायत चुनाव जल्द हो सकते हैं, कराए जाएंगे। और बताया है कि इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि पंचायतों में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत आरक्षण पहले से तय था, उनकी सरकार ने बयालीस प्रतिशत का फैसला कर लिया था और हमारी सरकार की मंशा है कि महिलाओं के लिए पंचायतों में पचास प्रतिशत आरक्षण हो, लेकिन किसी ने इस मामले को लेकर के कोर्ट में याचिका दायर करके इसे चुनौती दे दी है। तो ये बड़ी खबर आ रही है। और इसके साथ इन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री ने बताया है कि इस मामले में सुनवाई उनतीस मार्च को होने वाली है और बताया है कि उम्मीद है कि इस दिन पंचायत चुनाव पर फैसला हो जाएगा। यहाँ पर मुख्यमंत्री मनोहर खट्टर के द्वारा ये जानकारी दी गई है, बड़ा बयान आया है। और इसके बाद यहाँ पर कहा है कि गेहूं कटाई का सीज़न समाप्त होते ही नगर निकाय संस्थानों के चुनाव करवाए जाएंगे। तो ये भी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर फैसला आने को कहा है कि 29 मार्च को यहाँ पर फैसला आएगा। तो सरकार पहले ही बोल चुकी है कि जैसे ही फैसला आएगा हम यहाँ पर पंचायत चुनाव को लेकर के तारीखों का ऐलान कर सकते हैं। ये बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। तो इस वीडियो में इतनी जानकारी। धन्यवाद। जय हिंद।